नमस्का दोस्तों कैसे आप आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चानल स्टॉक मागेट उड़े पे हैं दोस्तों इन दुनों काफी दिनों से मैं अगर आप देखेंगे तो यूट्यूब से आउट हूँ कोई वीडियो भी नहीं आरे थी बट कोई अपडेट आप से गुजारिश है दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखेंगा पुरानी वीडियो को अगर आपने अभी तक नहीं वाच किया है तो उसको जाके दिरूर देख लीजेगा क्योंकि पुरानी वीडियो में सबी चीज़े बहुत क्लिरली हमने डिस्स कर दी गई थी मु पैसा नहीं है दो चीज़े बड़ी इंपोर्टन रहे एक तो आपका खुद का पैसा दूसरा आपका इंदर पेशिंस देखिए अगर आप टेलिग्राम के साथ जुड़े हूँ है जिस टेलिग्रम का लिंक के इस वीडियो को डिस्स्रिप्शन में आपको मिल जाएगा उस और भी आगे जाने वालategia उनके वीडियो ले आँगा जबी जिकर किया था मैंने बट किसी आजी कारणों की वेजियो नहीं बना बहला था और अब वह वीडियो को पूरा एक चांट हाने वाला हूं कि हाँ यहाँ पे एक information आने वाली है माप को ही मज़ाएगा मुझे ही मज़ाएगा बढ़ते हैं गेल की तरफ गेल को क्या हो रहा है गेल क्यों नहीं चल रहा है दोस्तों यह पूरा पूरा same setup है ध्यान दीजिए मैंने इस पे कोई भी एक line भी change नहीं कि zone था बहुत ही clear यहाँ पे मैंने आपके सामने लिख के दिया था कि 84 रुपीज का stop loss है 84 रुपीज नहीं तूटेगा नहीं तूटना चाहिए किसी भी हद तक नहीं तूटना चाहिए और 84 आता है तो मैं further और buying करने वाला हूँ क्योंकि यह positional call है यह delivery based call है दोस्तों यह बिल्कुल भी intraday की call नहीं है यहाँ पे हम इन stock को delivery based देख रहे हैं इसमें 2 मुने, 4 मुने, 6 मुने लग सकते हैं तो जिन लोगों को तसली हो equity based trading करना चाहते हो मैंने कहा था future options में इसको trade ना करें यह pure delivery based trade है दोस्तों पर आपको result दरूर निकाल के देगी यहाँ पे समझी यह बड़े ध्यान से देखे इतना अच्छा आपको analysis करके दिया था कोई करके नहीं देखा आपको समझ के देखे जो लोग confused है दोबारा से इस वीडियो को ध्यान से देख ले तो यह zone बहुती deadly resistance zone का काम कर रहा है हमने उस दिन भी कहा था 106 rupees का zone एक ऐसा zone है जो cross हो जाना चाहिए हो नहीं रहा है फिर से 1, 2, 3, 4, 4, 4 चौती बार उसने 106 rupees के आसपास को टच करने कोशिश की आज भी उसका जो high है 103 rupees 10 पैसे के आसपास का आज का high है 106 का zone है वो एक supply zone का का काम कर रहा है आपको घबनाने की ज़रूरत नहीं है यह अच्छा stock है fundamentally बहुत ही शांदा stock है gas authority of India limited जो नहीं जानते मैं बता दू this is a very very fundamentally very good stock so once it crosses 106 इसका पहला target 115 rupees होगा दोस्तो 115 rupees से पहले नहीं रुकेगा पहला target 115 होगा आपके risk reward की मेरी कोई रुमेदारी नहीं है और this is a disclaimer which is required by the saving norms अब देखे यहां बहुत clear लिखा है 84 का swap loss हैगा first target will be 115 115 रुपे जिस दिन पार करेगा उसकी closing आएगी 134 and it is eventually heading towards 145 to 150 zone देखिए यह hurdles हैं दोस्तों बहुत ध्यान से देखिए 107 रुपे 106 रुपे के आसपास काड़ल है cross करेगा second hurdle 115 रुपे के आसपास में face करने वाला है यह hurdle cross होने कि आद में third hurdle आएगा 133 की zone में आएगा 133,34 के आसपास में आने वाला है once it crosses that उसके बाद जो रहेगा 61.8% की retracement रहेगी that is 145 to 50 लेवल के आसपास में दोस्तो गभराने की जरूरती नहीं है delivery based call है हमने इस stock को इसलिए purchase किया था कि ताकि हम delivery based काम कर सके दोस्तो delivery based का मतलब होता है कि हम positions equity में लेते हैं जिन लोगों को यह excitement है कि आज stock बताया है तो आज चलना ही चाहिए दोस्तो यह वो stock नहीं है इंट्राडे की positions नहीं है future options की positions नहीं है तो प्लीज जिन लोगों की positions उसमें मेरे साथ से बनी रहनी चाहिए उनके विए detailed video आपके सामने लेके आने वाला हूँ बहुत बशुक्रिया दोस्तो तो thank you so much और जिन्होंने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है subscribe कर लें दोस्तों में जरूर बताएं क्योंकि यहां आने वाले टाइम में बहुत ही surprise आपके लिए लेके आने वाले बहुत सारी ऐसी services आट होने वाली है इस चैनल पे इस चैनल से जुड़े हुए टेलीगराम पे बहुत साइज चीजों पे आपको बहुत जानकारी मिलेगी शेर बदा से जुड़े हुई जो आपके पोर्टफोलियो को आपको बढ़ाने में मदद करेगी thank you so much for watching this video take care, bye bye, jahin